जब गुलाबों सिताबों के लिए आप आई शहर में, कैसा रहा अनुभव?
जी।
मतलब तब लगा कि हम अपने ही शहर में, अपने ही घर में शूट कर रहे हैं और
ऑनेस्टली मतलब आ, मन में ना एक एक आ, बहुत ही आ, सुकून वाली फीलिंग थी कि कुछ कम, एक तो नहीं कंफर्ट यस, लेकिन एक होता है ना कि आपने इस शहर से इतना कुछ लिया है, मतलब उसका हिसाब लगाना मुश्किल है, उसका कोई भी आ, मतलब मैं बयां ही नहीं कर सकती हूँ।
कंफर्ट लेवल बढ़ जाता।
और I am sure this is आपके लिए भी इस तरीका यह सेम है, जो भी जना मतलब जिस भी शहर को बिलोंग करता है आप नहीं बता सकते, उसका कोई मापदंड नहीं है कि हमने क्या लिया यहाँ से, इस शहर ने हमको क्या सिखाया, क्योंकि हर दिन हर रात हर समय सोते जगते उठते बैठते आप यहीं का हिस्सा हो, ये शहर आपके अंदर इतना ज़्यादा है कि मैं नहीं कर सकती।
मेरे लिए भी ये लागू होता है।
लेकिन जब यहाँ आके फिल्म शूट करी तो मन में एक शांति थी कि आज इस काबिल बनाया इस शहर ने कि वापस आके यहाँ का सीखा यहीं पे दे पा रहे हैं।
जब आप इस शहर से जा रही थी, क्योंकि मेरे साथ ये हुआ है, तो लोगों ने कहा यहाँ से जाने की क्या ज़रूरत है, सब कुछ तो है यहाँ, यहाँ से आप लिख भी सकती थी, यहाँ से अगर आप फर्दर स्टडीज भी कर सकती थी, सब कुछ है यहाँ पर।
हम्म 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 हम्म
लेकिन फिर भी जब जा रही थी तो लोगों ने पीछे से ऐसे स्ट्रिंग्स पुल की होंगी, पुल होगा मत जाओ, बाहर की दुनिया बहुत ख़राब है, lucknow में बड़ा कंफर्ट है, यहाँ तो घर है, यहाँ से सब कुछ आप रहकर अपने घर के कंफर्ट जोन में कर सकते हैं।
हम्म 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 हम्म।
फिर वो कंफर्ट जोन छोड़कर जूही क्यों गई?
क्या होता है, एक वो उम्र भी होती है कि आपको लगता है कि ये तो है ही, और आप ये सोचते थोड़ी हैं कि आ, एक ऐसा समय आएगा कि आपको यहाँ वापस आने के लिए बड़े प्लान्स बनाने पड़ेंगे या दो दो तीन तीन साल छः छः साल निकल जाएंगे और आप वापस नहीं आएंगे। जैसे घर के घर में पेरेंट्स होते हैं, माता पिता होते हैं, ये तो है ही हैं, फिर भी आप और नए लोगों से मिलते हैं, उनसे रिलेशंस होती हैं, आप अपने दोस्तों में ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाते हो, घर घर के लोग तो हैं ही, वो कहाँ जाएंगे। तो lucknow शायद वही घर का जना है जो है और दुनिया है बाकी लोग, लेकिन आ, lucknow ने खींचा नहीं कभी, lucknow ने जाने दिया क्योंकि पता था कि lucknow के वो कहाँ जाओगे जाओगे नहीं नहीं जाके नहीं रहेंगे, जाओगे जाओ लेकिन आओगे तो यहीं, और ये हुआ भी,
मानेंगी नहीं, जाकर ही रहेंगी, आओगे तो यहीं, तो रिटायरमेंट प्लान्स यही हैं आपके?
आओगे तो यहीं। मैं lucknow मतलब नहीं, मतलब आ, खून में से निकल थोड़ी सकता है lucknow.
खून में से नहीं निकल सकता lucknow. और ऐसी जगह पर हम बैठे हैं जूही, जहाँ पर पहली दफा हम भी आए हैं, क्योंकि अक्सर हमने इस अंबेडकर उद्यान को बाहर से देखा है, लेकिन यहाँ इतने बड़े आयोजन में इस मंच पर बैठकर एक नामचीन शख्सियत का interview करेंगे, ये कभी नहीं सोचा था।
यहाँ मैं पहली दफ़ा आई हूँ और आ, जितनी बार बिल्कुल भी नहीं, मतलब
आपने सोचा था आप यहाँ मेरे साथ रूबरू होंगी और अंबेडकर उद्यान के अंदर हम साहित्य आज तक कर रहे होंगे?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। लग रहा है कि अभी बस उठ के कपूरथला जाना है या हजरतगंज जाना है, क्योंकि वही जैसे बोलते हैं कहावत होती है ना, मुल्ला की दौड़ मस्जिद तक, तो जब तक हजरतगंज
मस्जिद तक। तो जब जूही यहाँ आती हैं तो जूही कपूरथला, मतलब पहला ही आपका जो मतलब स्थान निकला वो कपूरथला, वहीं वहीं की आप लग रहा है।
कपूरथला निकला, कुछ कुछ रिट, रिट्स, रिट्स के लड्डू, हाँ, बस बूंदी के लड्डू, रिट्स के बूंदी के लड्डू।
रिट्स के लड्डू खाएँगी, ठीक है, रिट्स, रिट्स के लड्डू आपके लिए मंगवा देंगे। खैर
<laughs> लेकिन आ, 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 बहुत बदल गया है ये शहर, लेकिन फिर भी पुराना वाला lucknow, यादों वाला lucknow है, है।
नहीं, मैं कल एक, एक शख्सियत का interview कर रही थी, उनका कहना था बहुत बदल गया है lucknow, मतलब पुराने lucknow में भी आप जाएँगे ना, वहां पर भी आपको बहुत सारे बदलाव दिखाई देंगे।
हम्म।
तो वो बहुत खुश नहीं थे इस नए lucknow से।
नहीं नहीं, मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि मुझे ये लगता है कि पूरी दुनिया तरक्की कर रही है तो हमारा शहर क्यों नहीं करे, क्योंकि क्या है कि आ, और, और चलती
नहीं, उनको इस बात से वो था कि सोशल फैब्रिक lucknow का बदल रहा है, जो यहाँ का, जो यहाँ की रूह थी वो बदल रही है, लोगों का टेस्ट बदल रहा है, जो पहले का खान पान था, पहले का पहनावा था, पहले की बहुत सारी ऐसी चीजें जो अब आधुनिकता ने उसको जो है पूरी तरह से खत्म।
नहीं, ये अकेले lucknow के साथ नहीं, ये तो सब जगह हो रहा है, लेकिन फिर भी ये ज़रूरी है क्योंकि एक, एक वो मंथन होता है। ज़रूरी है कि लोग उस चेंज से, उस बदलाव से गुजरें, ताकि उन, उनके पास एक वो तो होना चाहिए, एक, एक कंपैरेटिव पॉइंट तो होना चाहिए कि, कि क्या, क्या था, क्या है, क्या होगा। और ये चेंज जो हमारे टाइम में जिस, जब हम थे यहाँ पे, तो शायद हमारे बड़ों ने भी तब यही सोचा होगा, अरे शहर तो बदल गया, ये वो शहर नहीं रहा। और ये जनरेशन्स यही बोलेंगी, हर आने वाली पीढ़ी यही कहेगी कि ये वो नहीं रहा जो था, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं ये वो रहेगा। बहुत मुश्किल है।
कभी आप lucknow के बारे में भी लिखिए ना।
गुलाबो सिताबो तो पूरी यहीं की लिख दी।
नहीं, मतलब वो तो आपने फिल्मी अंदाज में लिखा, वो आप उसको किसी किताब में लिखिए, किसी ऐसी जगह लिखिए जो हमेशा के लिए वो धरोहर बन जाए lucknow के लिए।
जी हाँ, कभी देखिए ऐसा कुछ
ऐसा नहीं है, मतलब विचार है आपके मन में या फिर आज ही एक,
नहीं, नहीं ऐसा नहीं है, मतलब आ, क्योंकि lucknow के लिए नहीं, नहीं, लक, lucknow की इतनी यादें हैं और इतना कुछ है lucknow के बारे में लिखने के लिए या अपने उस जीवन के बारे में लिखने के लिए।
देखिए किताबें तो हमेशा रह जाती हैं जूही।
कई बार ऐसा लगता है कि वो जाना ही अलग था, अब जो हैं और तब जो थे, कई बार लगता है वो तो कुछ और था, वो कुछ और ही समय था, वो कुछ और ही टाइम था, वो कोई और ही मोहल्ला था, वो लोग ही कोई और थे, कहाँ गए वो लोग। लेकिन आ, शायद अभी उतनी हिम्मत ही नहीं जुटा पा रहे हैं, क्योंकि क्या होगा ना कि आ, अंदर तक बहुत ज़्यादा गहराई में जाके रहना पड़ेगा कई समय के लिए, मतलब काफ़ी समय के लिए। और उतनी गहराई में जाने में
नहीं, कितने परसेंट आप मुंबई वाली हो गई हैं?
कितने परसेंट ये कह देते हैं कि बाजू में रखा है। <laughs> वहाँ दाएँ बाएँ नहीं बोलते।
बाज दाएँ बाएँ नहीं तो भाषा में आ गई है मुंबई।
दाएँ बाएँ नहीं बोलते, वहाँ समझ में ही नहीं आएगा कि दाएँ मतलब नहीं, वहाँ की रोज़मर्रा में तो बोलना ही पड़ता है, क्योंकि अगर आप बोलेंगे कि दाएँ में है,
नहीं, देखिए एक होता है, अब मेरी भी हम वाली भाषा नहीं रही है, लेकिन
नहीं, lucknow के लोगों से या यूपी के लोगों से बात करते हैं तो वापस आ जाती है वाली भाषा।
आ जाती है।
हाँ हाँ, बिल्कुल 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 आ जाती है। लेकिन अगर आप बॉम्बे में रह रहे हैं तो फिर समझदारी यही है कि जहाँ जैसा काम चले वहीं पे बोल दो वैसे।